Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ Milk powder से बने kala jamun की रेसिपी शेयर करूंगी। इसे बनाना बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसे ही kala jamun बनाना है तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें और रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
Milk powder से gulab jamun या फिर kala jamun बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी बना के तैयार करेंगे। तो 2 Cup हम बर्तन में चीनी ऐड कर देंगे और फिर इसी Cup से हम 2 Cup पानी ऐड कर देंगे। तो जितना आप चीनी यूज कर रहे हैं उतना ही आप पानी ऐड कर दें। चीनी को हम पानी में घुलने तक पकाएंगे और चाशनी हमें एक तार की बनानी है, हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए। जब तक चाशनी बन रहा है तब तक हम यहाँ पे kala jamun बना लेंगे। तो kala jamun बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 cup full cream milk powder लिया है। आप कोई भी ब्रांड का Milk powder यूज कर सकते हैं। फिर हम इसमें baking powder ऐड करेंगे। तो हाफ टी स्पून हम इसमें baking powder ऐड करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पे baking powder लिया है। और फिर हम इसमें घी ऐड करेंगे। तो 1 चम्मच हम इसमें घी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे इसे ऐड कर दें और फिर हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। तो मैदा हम इसमें 2 बड़े चम्मच ऐड करेंगे। तो यहाँ पे 2 चम्मच मैदा ऐड कर दें और फिर हम इन सभी चीज़ों को हाथों से रब करके मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छी तरह से मिला लें हाथों से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Milk powder अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करेंगे और इसे बड़ी ही सावधानी से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे दोस्तों, इसे हमें बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है और बिल्कुल भी इसे मैश नहीं करना है। तो इसे अंगुलियों से या फिर इसे चम्मच से आप बड़ी ही सावधानी से मिक्स करें। तो इस तरीके से आप इसे थोड़ा-थोड़ा Milk powder लेके इसे मिक्स करते जाएं। थोड़ी देर के बाद हम इसमें फिर से दूध ऐड कर देंगे और फिर से इसे मिक्स करेंगे। तो इसे चम्मच से आप मिलाते जाएं और इसे सॉफ्ट होने तक मैश करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डो बन के हमारा रेडी हो चुका है। हल्का ये स्टिकी सा है। तो इसे हम रेस्ट करने के लिए 2 से 3 मिनट छोड़ देंगे। यहाँ पे शुगर सिरप में भी उबाल आ चुका है। तो इसे हम हल्का सा चिपचिपा होने तक पकने देंगे। तो इसे बीच-बीच में चलाते रहें और इसे पकने दें। थोड़ी देर के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हल्का सा चिपचिपा हो चुका है। तो शुगर सिरप बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। फ्लेवर के लिए हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। तो हाफ टी स्पून इसमें इलायची पाउडर ऐड कर दें और फिर हम इसमें केसर के 2 से 3 धागे ऐड कर देंगे, इससे कलर अच्छा आता है। और 1 टीस्पून हम इसमें Lemon juice ऐड कर देंगे, इससे चाशनी जमेगी नहीं।
चाशनी बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है तो यहाँ पे हम kala jamun बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट बाद डो कुछ इस तरीके का हो गया है, हल्का सा टाइट हो गया है। तो अब हम kala jamun बना लेंगे। तो छोटा सा टुकड़ा लेंगे और इसे गोल गोल ऐसे रोल कर लेंगे। तो ऐसे ही सारे kala jamun बना के रेडी कर लें। आप चाहे तो फ्लेवर के लिए इसमें इलायची के दाने ऐड कर सकते हैं और फिर इसे रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने gulab jamun और kala jamun बना के रेडी कर लिया है। तो चलते हैं अब इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल रखा है गर्म होने के लिए। तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा गर्म करना है। तो यहाँ पे kala jamun ऐड कर दे और फिर हम इसे धीमी आँच में पकने देंगे। थोड़ी थोड़ी देर के बाद हम इसे पलटते रहेंगे और चारों तरफ़ से इसका कलर चेंज होने तक पकने देंगे। ध्यान रहे दोस्तों, जब kala jamun gulab jamun के कलर का हो जाए तो यहाँ पे हमें गैस के फ्लेम को हाई कर देना है और फिर इसका कलर काला होने तक हमें पकाना है। तो यहाँ पे गैस के फ्लेम को हाई कर दे और फिर इसे काला होने तक पकने दे। तो यहाँ पे हमने इसे पका लिया है तो डायरेक्ट इसे हम शुगर सिरप में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसे मैंने शुगर सिरप में डाल दिया है। जब ये शुगर सिरप एब्जॉर्ब करने लगेगा तो ये नीचे जाके बैठ जाएगा। इसी तरीके से हमें सारे gulab jamun और kala jamun फ्राई करके रेडी कर लेने हैं। और ध्यान रहे दोस्तों, डो को हमें ज़्यादा मैश नहीं करना है और फ्राई करते टाइम kala jamun को हमें सबसे पहले लो रखना है गैस के फ्लेम को, फिर उसके बाद हमें हाई कर देना है। अगर आप इसे लो फ्लेम में ही फ्राई करेंगे तो ये हार्ड हो जाएँगे और इसके अंदर शुगर सिरप जा ही नहीं पाएगा। और यहाँ पे गैस के फ्लेम को हमें लो रखना है और इसे बीच बीच में पलटते रहना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये gulab jamun के कलर का हो चुका है। तो यहाँ पे गैस के फ्लेम को हाई कर दे और फिर इसका कलर काला होने तक हम पलटते रहेंगे इसे। तो यहाँ पे इसका कलर काला होने तक इसे हाई फ्लेम में ही पकाएँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कलर काला हो चुका है और इसका साइज़ भी बड़ा हो चुका है। तो इसे हम डायरेक्ट चाशनी में डाल देंगे।
ये लीजिए दोस्तों, kala jamun बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे ऐसे ही पाँच से छः घंटे चाशनी में डुबो के छोड़ दे, फिर इसे सर्व करें। और दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।